Welcome to our channel Knowledge with Facts. Dear friends, आज हम आपके बीच में जैन धर्म के Part - 2 को लेके उपस्थित हुए हैं। जैसे कि हमने जैन धर्म के फर्स्ट पार्ट में महावीर स्वामी से संबंधित एवं जैन धर्म के सभी 24 तीर्थंकरों के बारे में बारी-बारी से हमने सबके बारे में जाना और अंततः महावीर स्वामी के पूरे जीवन वृत्तांत को अच्छी तरह से समझा। उन्हें ज्ञान की प्राप्ति कब हुई, इनका विवाह कब हुआ और उन्होंने अपने बड़े भाई नंदीवर्धन से आज्ञा लेकर कब गृह त्याग किया। उसके बाद 12 वर्षों की कठोर तपस्या के पश्चात उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, जिसे जिन अरहत अनेक नामों से वे पुकारे गए और उन्हें एक उपाधि और मिली, वह महावीर स्वामी कहे गए। तो पहले वीडियो में हमने महावीर से संबंधित उनके जीवन के बारे में पूरी तरह से जो Exam पॉइंट ऑफ व्यू है उसके तरह से जो ज़रूरी है परीक्षा के दृष्टिकोण से उन सब, उन सारे पहलुओं को उस वीडियो में हमने रखने की कोशिश की है। और यह, यह वीडियो जो हमारा Part - 2 है वह भी परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस वीडियो में हम देखते हैं कि जो जैन धर्म की जो महत्वपूर्ण दो संगीतियाँ हुई थी उसके साथ ही साथ जैन धर्म का किस तरह से विघटन हुआ दो रूपों में, पहला श्वेतांबर हुआ, दूसरा दिगंबर हुआ। उसके आगे हम चलते हैं, इनके साहित्यों के बारे में समझेंगे और इन साहित्यों में कौन-कौन से रचनाएं हुई हैं और उसमें कितने कितने भाग हैं और जैन धर्म से संबंधित और कितने तरह के लेखक हुए जो जैन धर्म के पुस्तकों को हम सबके बीच में प्रेषित किए। और इसी के क्रम में हम मथुरा कला शैली का भी अध्ययन करेंगे। तो ये सारे जो Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू हैं, आप सिर्फ वीडियो को अच्छी तरह से देखिएगा, एक बार चीज़ों को बहुत ही गहराई से समझने की कोशिश करिएगा, थोड़ा सा आप सिर्फ ध्यान दे दीजिए, ध्यान दे दीजिएगा, उसके बाद ये पूरा वीडियो आपके दिमाग में होगा। वीडियो को देखने से पहले आप अगर ये वीडियो मेरा पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को देखने से पहले आप मेरा फर्स्ट पार्ट ज़रूर देखिएगा, उसके बाद ही ये वीडियो देखिएगा ताकि आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाए।
तो समय ना गवाते हुए आइए हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ, जैन धर्म Part - 2। तो जैन धर्म में हमने पुराने वीडियो में जो भी देखा, जो भी समझा, उसके आगे अब हम चलते हैं। जैन धर्म की दो महत्वपूर्ण संगीतियाँ हुई। संगीतियों का मतलब क्या होता है? संगीतियों का मतलब होता है दो महत्वपूर्ण सभाएं हुई। संगीत मतलब सभा। तो प्रथम जैन संगीत जो हुई वह 300 बीसी, बीसी मतलब before the birth of Jesus Christ, यानी ईसा पूर्व। प्रथम जैन संगीत जो हुई 300 बीसी में, स्थान उसका पाटलिपुत्र था, अध्यक्ष उस समय स्थूलभद्र थे। अभी ये स्थूलभद्र क्या थे, अभी हम आगे चल के आपको इसी वीडियो में सब कुछ क्लियर करेंगे कि स्थूलभद्र कौन थे और भद्रबाहु कौन थे। तो इसे हम देखते हैं कि प्रथम जैन संगत, संगीत जो थी, प्रथम जैन सभा जो थी 300 बीसी में, स्थान पाटलिपुत्र था और अध्यक्ष उसके स्थूलभद्र थे। और जब यह प्रथम जैन संगीत हुई उस समय के राजा चंद्रगुप्त थे, उन्हीं के शासनकाल में यह संगीति आयोजित की गई थी। जैन संगीति देखते हैं जो छठी एडी है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, वह बीसी और यह एडी। बीसी मतलब before the birth of Jesus Christ, AD मतलब यह हमारे यहाँ से ईसा, ये ईसा पूर्व है, अब यहाँ हमारा ईस्वी शुरू हो जाता है। तो द्वितीय जैन संगीत जो हमारी थी छठवीं ईस्वी में, स्थान था वल्लभी गुजरात, वल्लभी गुजरात। और इस द्वितीय जैन संगीत के अध्यक्ष थे देवार्धि मणि क्षमा श्रवण। प्रथम जैन संगीत में जो महत्वपूर्ण बात हमें देखने को मिलती है कि जैन साहित्य 12 अंगों का संकलन किया गया। 12 अंग क्या हैं वो हम आगे आपको अभी वीडियो में आपको बताएंगे। उसी तरह द्वितीय जैन संगीत में इसमें धर्म ग्रंथों का संकलन कर उन्हें लिपिबद्ध किया गया। पहली जैन संगीत में हम देख रहे हैं कि 12 साहित्य अंगों का संकलन किया गया और द्वितीय जैन संगीत में हम देख रहे हैं कि इसमें धर्म ग्रंथ का संकलन कर उन्हें लिपिबद्ध तरीके से रखा गया। तो ये हमारा जैन धर्म का दो जैन संगीतियाँ जो बहुत ही Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, इसका टाइमिंग आप जरूर नोट कर लीजिएगा, स्थान और उस समय के अध्यक्ष कौन थे। प्रथम जैन संगति संगीत जो हुई थी 300 ईसा पूर्व में, स्थान पाटलिपुत्र, अध्यक्ष स्थूलभद्र थे और यह चंद्रगुप्त के शासनकाल में आयोजित की गई थी। और इस प्रथम जैन संगीत में 12 अंगों, जैन साहित्य के 12 अंगों का संकलन किया गया था। द्वितीय जैन संगीत छठवीं ईस्वी में हुई थी, देवार्धि मणि क्षमा श्रवण के अध्यक्षता में इसका आयोजन किया गया था। स्थान इस समय द्वितीय संगीत का वल्लभी गुजरात था। और इसकी सबसे विशेषता क्या थी, इसमें धर्म ग्रंथों का संकलन कर उन्हें लिपिबद्ध किया गया था। तो ये हमारी दोनों ब-, जैन संगीतियाँ हो गई हैं। उसके बाद हम आगे चलते हैं। एक समझने वाली बात है कि लगभग 300 ईस्वी ईसा पूर्व में लगभग 300 ईसा पूर्व में 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा। ये एक आप स्टोरी की तरह इसे समझ लीजिए कि लगभग 300 ईसा पूर्व में 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा, जिसके कारण भद्रबाहु अपने शिष्यों सहित जिसके कारण भद्रबाहु अपने शिष्यों सहित कर्नाटक चले गए, किंतु कुछ अनुयायी स्थूल भद्र के साथ मगध में ही रुक गए। भद्रबाहु के वापस आने पर मगध के साधुओं ने उनका गहरा मतभेद हो गया, जिसके कारण जैन धर्म दो भागों में विभक्त हो गए। अभी हमने कहा था कि हम आगे चल के भी स्थूल भद्र कौन है उनके बारे में जानेंगे, तो इसे आप ध्यान रखिएगा कि लगभग 300 ईसा पूर्व में 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा, जिसके कारण भद्रबाहु अपने शिष्यों सहित कर्नाटक चले गए, किंतु कुछ अनुयायी स्थूल भद्र के साथ मगध में ही रुक गए। भद्रबाहु के वापस आने पर मगध के साधुओं से उनका गहरा मतभेद हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप जैन धर्म दो भागों में विभक्त हो गया। अब आप इसे समझ गए होंगे कि भद्रबाहु अपने शिष्यों के साथ कर्नाटक चले जाते हैं और कुछ समय उपरांत जब वह वापस आते हैं तो उनके जो उससे पहले वहाँ जो और साधु थे मगध में जो रुके हुए थे उनसे उनका मतभेद होने लगा। इसी वजह से जैन धर्म दो भागों में विभाजित हुआ। पहला जो है वो श्वेतांबर था और दूसरा हमारा दिगंबर हुआ। में कभी कभार ये पूछता है कि जिस समय श्वेतांबर और दिगंबर का विघटन हुआ उस समय किस राजा का शासन था, तो ये हमें याद रखना है कि चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में जैन धर्म दो वर्गों में विभाजित हुआ। Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़रूरी है, इसे आप जरूर याद रखिएगा। गुप्त मौर्य के शासनकाल में जैन धर्म का दो वर्गों में विभाजन हुआ, पहला श्वेतांबर, दूसरा दिगंबर। अब श्वेतांबर और दिगंबर ये दो चीज़ें, ये दो नई चीज़ें हमारे सामने उभर के आई हैं, श्वेतांबर और दिगंबर। आइए इसके बारे में जानते हैं। जैन धर्म से ही निकला हुआ श्वेतांबर है और इसी उसी से ही निकला हुआ हमारा दिगंबर है। तो श्वेतांबर में क्या है, दिगंबर में क्या है? दिगंबर हम उसे एक साधारण भाषा में समझने की कोशिश करते हैं कि महावीर स्वामी के द्वारा दिए गए उपदेशों को पूरी तरह से बिना कोई संशोधन किए जो माने वह दिगंबर कहलाए और जो परिवर्तनशील रहे वह श्वेतांबर कहलाए। ये साधारण सी भाषा में है, आइए इसे हम समझते हैं। श्वेतांबर स्थापना किए थे वो स्थूल भद्र थे और दूसरे पॉइंट में दिगंबर भद्रबाहु द्वारा स्थापित किया गया था। श्वेत वस्त्र पहनने वाले थे श्वेतांबर, श्वेतांबर से ही श्वेत, इसे आप याद रखने के लिए एकदम सटीक है कि श्वेतांबर, ये हमारा श्वेत हो गया, श्वेतांबर मतलब श्वेत, ये आप याद रखिएगा कि श्वेतांबर में जो जैन मुनि थे वह श्वेत वस्त्र पहनने वाले थे, लेकिन दिगंबर, दिगंबर में जो भी भिक्षुणी या भिक्षु थे वह पूर्णतया नग्न रहते थे। तो दिगंबर इस मत का पालन करते थे, इसलिए वह पूर्णतः नग्न रहते थे। स्त्रियों के लिए भी, अब श्वेतांबर में आते हैं, स्त्रियों के लिए भी मोक्ष मार्ग था। श्वेतांबर श्वेतांबर मतानुयायी कहते हैं स्त्रियों के लिए भी इसमें मोक्ष मार्ग था, जबकि दिगंबर में स्त्रियों के लिए मोक्ष असंभव था। और श्वेतांबर में हम फिर से देखते हैं कि महावीर स्वामी भगवान माने गए। श्वेतांबर जो अनुकरण करने वाले थे वह महावीर स्वामी को भगवान की तरह मानने लगे, जबकि दिगंबर में महावीर स्वामी को उन्होंने सामान्य पुरुष माना। हालांकि उन्होंने यह भी कहा कि वह एक सामान्य पुरुष थे, उन्होंने कठोर तपस्या की और अपने इंद्रियों पे विजय प्राप्त की, इसलिए वह महावीर कहे गए, जिन कहे गए, वह कैवल्य की प्राप्ति की है। और इसे हम फिर से दोहराते हैं, श्वेतांबर दिगंबर। श्वेतांबर के संस्थापक स्थूलभद्र थे और दिगंबर के संस्थापक भद्रबाहु थे। श्वेतांबर श्वेत वस्त्र पहनने वाले थे, दिगंबर पूर्णतया नग्न रहने वाले थे। श्वेतांबर स्त्रियों के लिए भी मोक्ष मार्ग का साधन रखते थे और दिगंबर में स्त्रियों के लिए मोक्ष असंभव था। श्वेतांबर में महावीर स्वामी भगवान के रूप में माने गए, दिगंबर में महावीर सामान्य पुरुष थे, इंद्रियों पर विजय हासिल की, इसलिए वह जिन कहलाए। उसी की श्रेणी में हम अब आगे चलते हैं। महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित कर दिया। महावीर के जो भी शिष्य थे उन्होंने उन्हें ग्यारह गणधरों में विभाजित कर दिया, जिनमें से आर्य सुधर्मा एक अकेल, अकेला ऐसा गंधर्व था। गणधर या गंधर्व दोनों बात एक ही है। आर्य सुधर्मा एक ऐसा अकेला ऐसा गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के पश्चात भी जीवित रहा और जैन धर्म का प्रथम थेरा या मुख्य उपदेशक हुआ। यह Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही जरूरी है, इसे आप ध्यान दीजिएगा। आर्य सुधर्मा एक अकेला ऐसा गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के पश्चात भी जीवित रहा और जैन धर्म का प्रथम थेरा या मुख्य उपदेशक हुआ। कब हुआ? महावीर स्वामी की मृत्यु के पश्चात। अब आइए हम देखते हैं कि जैन साहित्य, जैन साहित्य की जब बात आती है तो सबसे पहले हमें यह जानना होगा कि जैन साहित्य किस भाषा में थी। जैन साहित्य, जैन साहित्य की भाषा अर्धमागधी थी। जैसे कि हमने पहले वीडियो में देखा था कि जैन साहित्य की जो उपदेश थे वो प्राकृतिक अर्धमागधी में थे, प्राकृतिक भाषा में अर्धमागधी में भी दिए गए थे। तो अब जैन साहित्य में सबसे पहले आता है अंग, फिर उसके बाद उपांग, फिर प्रकीर्ण, फिर छेद सूत्र और मूल सूत्र। अब ये बारी बारी से हम आपको बताते हैं कि अंग क्या है, उपांग क्या है, प्रकीर्ण क्या है, छेद सूत्र और मूल सूत्र क्या है। अंग बारह अंगों का जिक्र किया गया है, जिसमें जैन सिद्धांत, जैन धर्म के सिद्धांतों के बारे में वर्णन किया गया है, वह है हमारा अंग। अंगों को समझने के लिए उपांग की रचना की गई है। जैन धर्म में सबसे पहले बारह अंग का निर्माण किया गया। उसके बाद उन अंगों को भली भांति समझने के लिए बारह उपांगों का भी वर्णन किया गया। इसमें अंग का विस्तार किया गया है। अंग बारह, अंग में हम जैन सिद्धांत देख रहे हैं। उपांग अंगों को समझने के लिए उपांग की रचना की गई, यह भी बारह है, इसमें उन अंगों का विस्तार किया गया है। उसके बाद हमारा तीसरा आता है प्रकीर्ण। प्रकीर्ण जो दस थे, इनमें अंगों का विश्लेषण किया गया है। जो या जो यह बारह अंग थे, उन्हीं अंगों का प्रकीर्ण में विश्लेषण किया गया है। अब आता है छेद सूत्र और मूल सूत्र। छेद सूत्र छः थे और मूल सूत्र चार थे। इन छेद सूत्र और मूल सूत्र में क्या था कि जैन भिक्षु और भिक्षुणियों के नियम कानून इसमें बताए गए हैं। हम एक बार इसे फिर से देखते हैं। अंग बारह, इसमें जैन सिद्धांतों के बारे में बताया गया है। उपांग बारह, इसमें अंग का विस्तार बताया गया है। प्रकीर्ण दस, अंगों का विश्लेषण, छेद सूत्र और मूल सूत्र, छेद सूत्र छः और मूल सूत्र चार, इसमें भिक्षु और भिक्षुणियों के नियम कानूनों का वर्णन किया गया है। उसी के श्रेणी में जब हम आगे चलते हैं, जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। यह हमारा Exam पॉइंट ऑफ व्यू से कई बार यह पूछा गया है कि जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, तो ये आगम कहा जाता है। और ये भी हमारा Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अर्धमागधी में उपदेश, अर्धमागधी जैन साहित्य की भाषा अर्धमागधी थी। तो जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। भगवती सूत्र, भगवती सूत्र जो एक साहित्य है, इसमें भगवती सूत्र में क्या बताया गया है, महावीर और अन्य तीर्थंकर तीर्थंकरों के, महावीर और कुछ अन्य तीर्थंकरों के जीवन चरित्र का वर्णन किया गया है। किसमें किया गया है? भगवती सूत्र में। उसके बाद हमारा आता है कल्पसूत्र। ये भगवती सूत्र भी Exam पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद हमारा आता है कल्पसूत्र। ये तीनों भी पॉइंट बहुत ही जरूरी हैं, इसे आप ध्यान दीजिएगा। कल्पसूत्र, कल्पसूत्र जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास बताता है। कल्पसूत्र जो हमारा है वह जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास बारी बारी से चौबीस तीर्थंकरों के बारे में और उन चौबीस तीर्थंकरों के बारे में इसमें डिटेल सब कुछ दिया गया है। कल्पसूत्र जो भद्रबाहु द्वारा रचित की गई है, इसकी जैसे एक क्वेश्चन यहाँ पे और बनता है कि कल्पसूत्र किसके द्वारा रचित है, तो इसका आंसर होगा भद्र भद्रबाहु द्वारा कल्पसूत्र की रचना की गई है। और इस कल्पसूत्र में जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास पूरी तरह से दर्शाया गया है। अब और आगे चलते हैं इसी की श्रेणी में। मौर्य युग में मथुरा जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। मथुरा, जैसे हम Baudh dharma में देखते हैं कि गांधार, गांधार शैली, यहाँ मूर्ति मूर्ति कला के बारे में यहाँ बात होगी। Baudh dharma में जितनी भी मूर्तियाँ थी वह गांधार शैली में निर्मित होती थी। और उसी तरह हम जैन धर्म में जब देखते हैं तो मथुरा मथुरा कला से पूरी तरह ओतप्रोत थी। मौर्योत्तर युग में मथुरा जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। मथुरा कला का संबंध जैन धर्म से है। मथुरा कला का संबंध पूरी तरह जैन धर्म से है। दसवीं शताब्दी के मध्य विशाल बाहुबली की मूर्ति, यह भी किसी किसी Exam में पूछा जाता है कि दसवीं शताब्दी के मध्य विशाल बाहुबली की मूर्ति का निर्माण गंगवंश, ये हमारे गंगवंश गंगवंश के मंत्री चामुंड द्वारा, इसको हम फिर से देखते हैं। दसवीं शताब्दी के मध्य विशाल बाहुबली की मूर्ति का निर्माण गंगवंश के मंत्री चामुंड के द्वारा कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में किया गया। एक बाहुबली की बहुत बड़ी मूर्ति गंगवंश के मंत्री चामुंड के द्वारा दसवीं शताब्दी के मध्य कर्नाटक के श्रवणबेलगोला में किया गया, जो मूर्ति मथुरा कला से संबंधित थी, जो जैन धर्म से भी संबंधित थी। और यहीं पे महामस्तिका समारोह प्रत्येक बारह वर्ष पश्चात, महामस्तिका एक समारोह है जो जैन धर्म से संबंधित है। महामस्तिका समारोह प्रत्येक बारह वर्ष पश्चात होने वाला दक्षिण भारत का प्रसिद्ध जैन समारोह है। हर बारह वर्ष में यहाँ जैन मस्तिका समारोह होता है। दक्षिण भारत का यह प्रसिद्ध जैन समारोह है, इसे भी आप याद रखिएगा। Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही जरूरी है कि खजुराहो के जैन मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों द्वारा करवाया गया है। इसे आप याद रखिएगा कि चंदेल शासकों द्वारा खजुराहो के जैन मंदिरों का निर्माण करवाया गया है। उसके बाद हम इसी की श्रेणी में आगे चलते हैं। माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर जैन धर्म से संबंधित है। कई कई एग्जामों में पूछा गया है कि माउंट आबू के माउंट आबू का जो दिलवाड़ा मंदिर है वो किस धर्म से संबंधित है, तो वह है जैन धर्म से। ये हमारा जैन धर्म से संबंधित हो गया। अब जैन धर्म मानने वाले कुछ प्रमुख राजाओं के बारे में हम जान लेते हैं जो जैन धर्म के अनुयायी थे। जैन धर्म के मानने वाले कुछ प्रमुख राजा में उदयन, वंदराज, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष और चंदेल शासक। इसे हम फिर से देखते हैं। इन राजाओं को याद रखना बहुत ही जरूरी है। जैन धर्म मानने वाले कुछ प्रमुख राजा उदयन, वंदराज, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष और चंदेल शासक थे। अब लास्ट में एक Exam पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको देते हैं कि जिस समय महावीर स्वामी को निर्वाण की प्राप्ति हुई उस समय वहाँ के राजा कौन थे? तो मल्ल राजा मल्ल राजा सृष्टिपाल सृष्टिपाल के राजप्रसाद में महावीर स्वामी को निर्वाण प्राप्त हुआ। यह भी आप इसे याद रखिएगा, मल्ल राजा सृष्टिपाल के राजप्रासाद में महावीर स्वामी को निर्वाण की प्राप्ति हुई। तो यह हमारे Exam पॉइंट ऑफ व्यू जो भी ज़रूरी थे, फिलहाल इसमें जितने भी चीज़ आपके बीच में हमने रखने की कोशिश की वह सभी सभी एक एक करके सभी महत्वपूर्ण हैं। इसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई भी चीज़ बिना ज़रूरत के लिखी गई है। Exam पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा बोर्ड में जितना भी चीज़ दर्शाया गया है वह बहुत ही ज़रूरी है। इसे आप एक एक चीज़ बहुत ध्यान से देखिएगा और इसे कुछ चीज़ें जहाँ जैसे जो स्थान है, अध्यक्ष हैं, जो डेट हैं और जो कुछ विशेष बातें हैं उसे आपको बहुत बारीकी से अपने दिमाग में एक दो बार पढ़ के या कहीं लिख के आप उसे सेट करिए और उसके बाद आप सिर्फ एक दो बार इसे ध्यान से देखेंगे तो आपके दिमाग में पूरी तरह बैठ जाएगा। तो आइए फिर से चलते हैं एक बार सरसरी निगाह से इस पूरे इंपॉर्टेंट पहलुओं को हम फिर से एक बार देखते हैं। आइए जैन संगीतियों की तरफ चलते हैं। प्रथम जैन संगीत जो हमारे 300 ईसा पूर्व में स्थान पाटलिपुत्र, अध्यक्ष स्थूलभद्र थे। इसकी विशेषता थी जैन साहित्य बारह अंगों का संकलन किया गया था। चंद्रगुप्त के शासनकाल में यह प्रथम जैन संगीति आयोजित की गई थी। द्वितीय जैन संगीति छठवीं ईस्वी, स्थान था वल्लभी गुजरात, अध्यक्ष थे उस समय देवार्धि मणि क्षमा श्रवण। और इसकी विशेषता थी इसमें धर्म ग्रंथों का संकलन कर उन्हें लिपिबद्ध किया गया। अब इसके बाद लगभग 300 ईसा पूर्व में 12 वर्षों का भीषण अकाल पड़ा, जिसके कारण भद्रबाहु अपने शिष्य सहित कर्नाटक चले गए, किंतु कुछ अनुयायी स्थूलभद्र के साथ मगध में ही रुक गए। भद्रबाहु के वापस आने पर मगध के साधुओं से उनका गहरा मतभेद हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप जैन धर्म दो भागों में विभाजित हो गया, पहला श्वेतांबर और दूसरा दिगंबर। अब जब अभी क्वेश्चन यहाँ और बन के आता है कि जिस समय जैन धर्म दो भागों में विघटित हुआ उस समय वहाँ के राजा कौन थे, तो इसका उत्तर है जैन वो चंद्रगुप्त मौर्य। तो श्वेतांबर और दिगंबर के बारे में आइए हम जान लेते हैं। श्वेतांबर के संस्थापक स्थूलभद्र थे, दिगंबर के भद्रबाहु थे। श्वेतांबर में श्वेत वस्त्र पहनने वाले और दिगंबर में पूर्णतः नग्न रहने वाले। स्त्रियों के लिए भी मोक्ष की मार्ग, मोक्ष का मार्ग श्वेतांबर में था और दिगंबर में स्त्रियों के लिए मोक्ष असंभव था। महावीर स्वामी भगवान थे। श्वेतांबर में महावीर स्वामी को उन्होंने भगवान माना, जबकि दिगंबर में महावीर स्वामी सामान्य पुरुष की ही तरह थे। उन्होंने अपनी इंद्रियों पर विजय हासिल की कर लिए, इसलिए उन्हें जिन कहा गया। आइए फिर आगे चलते हैं। महावीर ने अपने शिष्यों को ग्यारह गणधरों में विभाजित किया। आर्य सुधर्मा एक ऐसा गंधर्व था जो महावीर की मृत्यु के पश्चात भी जीवित रहा और जैन धर्म का प्रथम थेरा या मुख्य उपदेशक हुआ। जैन साहित्य जैन साहित्य की भाषा अर्धमागधी थी। अंग बारह थे जिनमें जैन सिद्धांतों का वर्णन किया गया है। उपांग भी बारह थे जिसमें अंग का विस्तार किया गया था। प्रकीर्ण दस थे जिसमें अंगों का विश्लेषण किया गया। छेद सूत्र छः थे और मूल सूत्र चार थे जिसमें भिक्षु और भिक्षुणियों के नियम कानून के बारे में बताया गया है। भगवती सूत्र भगवती सूत्र में महावीर और अन्य मुख्य तीर्थंकरों के जीवन चरित्र का वर्णन मिलता है।
कल्पसूत्र में जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास भद्र जो भद्रबाहु द्वारा रचित है। भद्रबाहु कौन? जो यहाँ दिगंबर के जो दिगंबर संप्रदाय के जो संस्थापक थे, वही भद्रबाहु द्वारा कल्पसूत्र की रचना की गई, जिनमें जैन धर्म के प्रारंभिक इतिहास के बारे में संपूर्ण जानकारी संकलित है। मौर्योत्तर युग के मथुरा जैन धर्म का प्रसिद्ध केंद्र था। मथुरा कला का संबंध जैन धर्म से है। दसवीं शताब्दी के मध्य विशाल बाहुबली की मूर्ति का निर्माण गंग वंश के मंत्री चामुंड के द्वारा कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में किया गया। महामस्तिका का समारोह 12 वर्ष पश्चात होने वाला दक्षिण भारत का प्रसिद्ध जैन समारोह है। जो महामस्तिका का समारोह है वह हर 12 वर्षों में दक्षिण भारत का एक उत्सव है जो जैन धर्म के समारोह के रूप में है। खजुराहो के जैन मंदिरों का निर्माण चंदेल शासकों द्वारा करवाया गया और माउंट आबू का दिलवाड़ा मंदिर जैन धर्म से संबंधित है। जैन धर्म मानने वाले कुछ प्रमुख राजा, उनमें सर्वप्रमुख सर्वप्रमुख उदयन, वंदराज, चंद्रगुप्त मौर्य, कलिंग नरेश खारवेल, राष्ट्रकूट राजा अमोघवर्ष चंदेल शासक हुए। मल्ल राजा सृष्टि सृष्टिपाल मल्ल राजा सृष्टिपाल के राजप्रासाद में महावीर स्वामी को निर्वाण प्राप्ति हुई। तो यह हमारा, इसी के साथ हमारा जैन धर्म का ये वीडियो, जैन धर्म का दोनों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इस दोनों वीडियो को देख लीजिए। उसके बाद मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस दोनों वीडियो के अलावा और कहीं से भी जैन धर्म से कोई क्वेश्चन पुटअप नहीं होगा। हमने पूरी कोशिश की है कि कोई भी चीज़ छूटने ना पाए। इन दोनों वीडियो में हमने सब कुछ रखने की कोशिश की ताकि आपको कोई भी असुविधा ना हो। तो इन दोनों वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें, इसे समझें, क्योंकि समझें चीज़ों को ना कि उसे रटें। तो दोनों वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखें और इसे एक दो बार नोट डाउन करें। फिर आप जब पूरी तरह से एक बार समझ जाएं तो एक दो बार फिर से वीडियो देख लें। उसके बाद यह आपके दिमाग से कभी भी कहीं भी किसी भी तरह से ये आपके दिमाग से उतरने वाला नहीं है। तो इसी विश्वास के साथ कि आप लोगों के वीडियो बहुत ही अच्छा लग रहा होगा, आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट को ज़रूर छोड़िए ताकि उससे हमें पता चल सके आपको वीडियो किस तरह का लग रहा है। आपको अच्छा लग रहा है तो आप लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। इसी के साथ मस्त रहें, पढ़ते रहें। जय हिंद।